सबसे पहले मैं शरत पवार जी ठाकरे जी और जो महराश्ट्रा कॉंग्रेस के हमारे नेता हैं उनको धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने एक बहुत अच्छा सेशन यहां हमारे लिए किया सेशन में दो महत्वपूर्ण बातें डिसाइड की गई पहले कि एक कोडिनेशन कमिटी होगी और दूसरी कि जल्दी से जल्दी जो सीट शेरिंग का मामला है उसको हम डिसकस करके उसमें हम रेजलूशन निकाल देंगे नरेंद्र मोदी और अदानी जी के वीच में जो रिष्टा है उसके बारे में मैंने कल बोला इंटरनेशनल फाइनेशल न्यूस पेपर्स में आया है कि एक बिलियन डॉलर पैसा हिंदुस्तान से गया है बाहर गया है और वापस आया है नरेंद्र मोदी जी जी ट्वेंटी करा रहे हैं और हिंदुस्तान की इज़त का मामला है नरेंद्र मोदी जी को कह देना चाहिए कि वो इनक्वाइरी कराएंगे और अगर वो इनक्वाइरी नहीं कराएंगे तो पर पूरे देश को पता लग जाएगा कि क्यों इनक्वाइरी नहीं कराई जा रही है स्टेज पे जो नेता है जो पार्टीज है वो हिंदुस्तान के साथ परसेंट लोगों को रेप्रेजेंट करती है और अगर हम एक साथ मिलके चुनाव लड़ेंगे तो बीजेपी चुनाव जीत ही नहीं सकती है और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जो हमारी पार्टीज है जो हमारी नेता है उनके वीच में जो रैपोर है जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो गेरी होती जारी है और मुझे लगता है कि इंडिया अलायंस बीजेपी को चुनाव में आसानी से हरा देगा बीजेपी बीजेपी हिंदुस्तान के गरीब लोगों से धन छीन कर चुने हुए दो-तीन लोगों को देती है हमने प्रोग्राम्स की बात की है एक हम कमिटी बना रहे हैं जो पॉलिसीज के वारे में डिसकॉशन करेगी और जो हमारे किसान हैं, मजदूर हैं गरीब लोग हैं उनके लिए जो हमारा विजन है वो हम थोड़ी ही देर में हिंदुस्तान को आप सब को दिखाएंगे थैंक यू